Hello everyone, welcome to channel. आज है 25 फरवरी। आज के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होंगे आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। पीडीएफ के लिए लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। पीडीएफ के लिए आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम पे ज्वाइन करने का बेनिफिट ये रहेगा कि आपको प्रीवियस पीडीएफ ही काफ़ी इजीली मिल जाएंगे। ज्वाइन करने के लिए सिंपली हमारे चैनल का नाम सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। चैनल पे आज पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में इस तरह का बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक ऑन टाइम पहुंच जाए। तो शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। देखो, दो क्वेश्चन आपने आंसर करने हैं प्रीवियस डे के। फर्स्ट क्वेश्चन जो आपने मुझे बताना है, Who has become the first Indian woman to receive Future for Nature Award? The first Indian woman वाली, देखो एनुअली तीन पर्सन्स को ये अवार्ड दिया जाता है, दो अदर पर्सन्स उनका नाम आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है। फर्स्ट इंडियन का नाम आपको बताना है, फर्स्ट वुमेन इंडियन कौन सी बनी, इसका आंसर आपने मुझे बताना है। एंड सेकंड क्वेश्चन आपने मुझे बताना है, Who among the following has been given the award for Sports Woman of the Year in Laureus World Sports Award 2019? मैन का तो मैंने आपको बताया था नोवाक जोकोविक। अब आपको इसमें sports women of the year award किसे दिया गया, इसका आंसर बताना। इन दोनों के आंसर्स बताओ। ओके, देखो at the end of the video आज से फिर से स्टार्ट कर रहे हैं इंक्लूड करना इंपॉर्टेंट स्टैटिक पोर्शन, ठीक है, जिनके आंसर्स आप मुझे बताओगे after watching this current affair video. And एक इंपॉर्टेंट चीज भी डिस्कस करनी है after current affair video, so video को एंड तक जरूर देखना। तो शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। फर्स्ट क्वेश्चन है, where will be the sixteenth Russia India China R I C meeting held on 27 February 2019? ठीक है, आपको ये बताना है कि ये ट्राइलेटरल मीटिंग होगी between India Russia and China, तो ये 27 फरवरी को होगी, ये कहाँ पे होगी? ओके, देखो ये होगी जी चाइना में, चाइना में होगी वुहान में, ठीक है। तो ये 27 फरवरी को होगी trilateral meeting between India Russia and China, ठीक है। इसमें हमारी इंडिया की फॉरेन मिनिस्टर सुषमा स्वराज इसमें पार्टिसिपेट करेंगी एंड चाइना के foreign minister mister Wang Yi and Russian foreign minister Sergei Lavrov इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। ओके, देखो अब इसमें दो कंट्रीज आई अबाउट चाइना एंड रशिया। देखो इसमें अब लिखा नहीं है, अब आपको ये चीज़ें तो आपको याद होनी होनी चाहिए। सबसे पहले रशिया की बात करते हैं। रशिया की जो कैपिटल है मॉस्को, वहाँ की जो करेंसी है वो है जी रूबल एंड वहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है Vladimir Putin. Okay, and about China, China की करेंसी है जी रेनमिनबी एंड चाइना की जो कैपिटल है वो है बीजिंग एंड वहाँ की जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। ओके, एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना अबाउट रशिया, रशिया की जो पार्लियामेंट का नाम है वो है ड्यूमा एंड जापान की पार्लियामेंट का नाम है डाइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Indian government announced plan to divert its share of water which used to flow to Pakistan under 1960 Indus Water Treaty, जिसके तहत हमारा पानी जो हम पाकिस्तान को डाइवर्ट करते थे, अब आफ्टर पुलवामा अटैक जो काफ़ी दर्दनाक जो अटैक हुआ, अराउंड 45 सोल्जर्स हमारे शहीद हो गए, ठीक है। तो अब हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इस पानी को डाइवर्ट किया जाएगा एंड पाकिस्तान नहीं भेजा जाएगा। तो ये जो डाइवर्टेड पानी होगा ये आपको बताना है कि कौन सी इंडियन सिटी में, कौन सी इंडियन स्टेट्स में इसे डाइवर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा जी option number A and option number B, यानी कि the correct answer is option number D, both A and B. Okay, correct answer is option number D. Okay, Next question is where was the conference on future of Indian banking held on 22 February 2019? एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसका नाम है जी फ्यूचर ऑफ इंडियन बैंकिंग, ठीक है, जिसमें बैंकिंग सिस्टम को इवोल्यूशनाइज कैसे किया जाए, एवोल्यूशन किया कैसे जाए, उसको और बेटरमेंट किया जाए, इस तरह की कॉन्फ्रेंस वगैरह हुई, ठीक है। तो ये आपको बताना है कि ये कॉन्फ्रेंस वैसे तो हेल्ड किसने की, ठीक है, किसके द्वारा हेल्ड करवाई गई, ये भी आपको पता होनी चाहिए, एंड कहाँ पे हुई। तो इसका जो सबसे पहले जो हुई कहाँ, ये हुई जी हमारी अपनी कैपिटल न्यू दिल्ली में, एंड इसे ऑर्गेनाइज करवाया था NITI Aayog and foundation of economic growth and welfare, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट नीति आयोग के बारे में जो चीज़ें आपको याद रखनी है इसमें, देखो नीति आयोग के ही जो एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी वो भी जरूर याद रखना, 1 जनवरी 2015, ठीक है। एंड इसमें जो इसके जो राइट नाउ सीईओ हैं वो है अमिताभ कांत, एंड इसके जो वाइस चेयरमैन है वो है राजीव कुमार। एंड नीति आयोग के जो चेयरमैन होते हैं वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर, यानी कि जो नीति आयोग के चेयरपर्सन राइट नाउ हैं वो है हमारे अपने प्रधानमंत्री Modi ji. Okay, next question करते हैं। In which Indian state will the oil marketing companies OMC appoint more than 10,000 rural women as Ujjwala Didi? ठीक है, 10,000 रूरल वुमेन्स को एम्प्लॉयमेंट भी मिली under this scheme, under this scheme जिन्होंने ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने अपॉइंट किया उज्ज्वला दीदी। देखो इस सबसे पहले स्टेट कौन सी है, यह है जी करेक्ट आंसर इज है जी उड़ीसा, ठीक है। उड़ीसा में बेसिकली क्या देखेंगे कि इनका काम क्या होगा कि सस्टेनेबल यूज हो रहा है एलपीजीज का, यानी ठीक है, act as, act as as a bridge act करेंगे between the distributor and consumer of, consumer of LPG, यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैसेस, ठीक है। तो ये कहाँ पे है जी, ये है जी उड़ीसा में अपॉइंट हुई उज्ज्वला दीदीज। एंड उड़ीसा के बारे में जो, जो चीज़ें आपको अब, अब तो आई होप आप अगर डेली वीडियोस देख रहे हो देन आपको 101% जरूर ये चीज़ें आपको मैं डेली रिपीट करता हूँ तो ये चीज़ें ज़रूर आपको याद ज़रूर हो रही होंगी, ठीक है। उड़ीसा की capital Bhubaneswar, CM Naveen Patnaik and governor Ganeshi Lal. Next question is in which Indian state Smriti Irani, union minister for textiles, inaugurated soil to silk project and Eri spun silk mill, ठीक है। एक दो प्रोजेक्ट लॉन्च किए हमारी जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल्स है स्मृति ईरानी ने, तो ये बताना है कि कौन सी स्टेट में की है, ठीक है। ये की है जी आसाम में। देखा इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, ठीक है, जो बिलो पॉवर्टी लाइंस हैं उनको अपलिफ्ट किया जाए, ठीक है, बाय सिल्क फार्मिंग, ठीक है, इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये है। एंड ये असम में हुआ ये इनॉग्रेट, ठीक है, असम में किया स्मृति ईरानी ने। असम के बारे में जो कैपिटल है दिसपुर, वहाँ के जो सीएम है सर्बानंद सोनोवाल एंड वहाँ के जो गवर्नर हैं जगदीशी मुखी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। India's vision 2040 document with theme flying for all, global aviation summit जो आप सबको याद होगा आई होप, जो मुंबई में हुआ था, जिसका थीम रखा गया था फ्लाइंग फॉर ऑल, ठीक है। ये कि एक एस्टिमेट है कि हमारे इंडिया में 2040 तक अराउंड 1.1 बिलियन एयर पैसेंजर्स होंगे, ठीक है। तो उसके लिए हमें एयरपोर्ट भी तो रिक्वायरमेंट होंगे, ठीक है, एयरपोर्ट भी बनाए जाएंगे, बनने की रिक्वायरमेंट होगी। तो इंडिया को इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अराउंड 200 एयरपोर्ट और चाहिए होंगे, ठीक है, to deal with the around 1.1 billion passenger, ठीक है, इतने हमारे एयर पैसेंजर 2040 तक हो जाएंगे, ठीक है। इंडियाज विजन 2040 ये डॉक्यूमेंट के आधार पे है, ठीक है। फ्लाइंग फॉर ऑल जो थीम रखा गया था, वो भी आप जरूर याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Dhanush long range artillery gun, ठीक है, इस तरह का ये धनुष जो आर्टिलरी गन सिस्टम है इंडिजिनियसली हमारे इंडिया में बनाया जाएगा, ठीक है। Government of India ने एंड डिफेंस मिनिस्ट्री ने इसको क्लियरेंस दे गई है इस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को। तो अब ये ऑर्डिनेंस 114 Dhanush long range artillery gun system बनाए जाएंगे, ठीक है। तो ये 114 नंबर भी याद रखना। एंड ये बनाएगा कौन, ये बनाएगा जी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, ठीक है, ये भी जरूर याद रखना। एंड ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड से आपको जरूर याद आया होगा, अभी हाल ही में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के न्यू डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए थे सौरभ कुमार, तो उनका नाम भी आप जरूर याद रखना, वो भी इंपॉर्टेंट है। ओके, एट्थ क्वेश्चन है, in which Indian state 3 day medical trade show was inaugurated recently. तो कौन सी जगह 3 दिवसीय मेडिकल ट्रेड शो इनॉग्रेट हुआ, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये हुआ था जी इनॉग्रेट हमारे option number B New Delhi में, ठीक है। न्यू दिल्ली आप जरूर याद रखेंगे। एंड इसमें अराउंड 58 कंट्रीज के डिफरेंट डिफरेंट हेल्थ इंस्ट्रक्टर्स थे, उसमें इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। तो वो भी जरूर याद रखना, ये हुआ था जी न्यू दिल्ली में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, how much percentage increase in the interest rate has been increased by Employees Provident Fund Organisation, ठीक है। पहले इंटरेस्ट रेट थे कुछ एंड उसके बाद इसको बढ़ा दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले जो इंटरेस्ट रेट थे पहले जी एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड के थे 8.55, ठीक है, जो इंटरेस्ट रेट्स मिलते हैं हमारा जो ईपीएफ करता है, ठीक है। देन उसके बाद इसके इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए गए, ठीक है। आपको बताना है कि कितने परसेंट इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, ठीक है। अराउंड 0.10% इंटरेस्ट रेट इसमें बढ़ गए, ठीक है। अब इसके बढ़ने के बाद जो ईपीएफ जो हमें हमारा जो कटता है, जो इंटरेस्ट रेट हम बेस पे मिलेगा बनेगा जी 8.65%, ठीक है। ये जरूर याद रखना, टोटल भी याद रखना 8.65% राइट नाउ जो इंटरेस्ट रेट हमें मिलेगा, एंड जो बढ़ा कितना वो बढ़ा जी 0.10%। ओके, टेंथ क्वेश्चन है, which of the following municipal corporation has won first prize as at the Swachhata Excellence Award 2019, ठीक है। एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को ये अवार्ड दिया गया, ये आपको बताने की कौन सी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने अंडर स्वच्छता एक्सीलेंस अवार्ड ये जीता, ठीक है। टॉप पे कौन सी रही, टॉप पे रही जी रायगढ़, ठीक है। छत्तीसगढ़ में है जो रायगढ़ म्युनिसिपल जो कॉर्पोरेशन थी, ठीक है, तो इस पे इसको फर्स्ट अवार्ड मिला। सेकंड अवार्ड मिला जी अंबिकापुर को, ठीक है। तो फर्स्ट आप जरूर याद रखो, फर्स्ट तो आपको जरूर याद रखना छत्तीसगढ़ के रायगढ़ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को first under Swachhata excellence award में ये टॉप पे रही। ओके, इलेवेंथ क्वेश्चन है, who has won men single event at the 83rd senior badminton championship 2019। Women का मैंने आपको बताया था सानिया नेहवाल ने जीता था। अब आपको इसमें ये बताना है जो गुवाहाटी में हो रहे थे, ठीक है, तो ये आपको इसमें असम में गुवाहाटी में, तो ये जो 83rd सीनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप हुई, ठीक है, वुमेन का सानिया नेहवाल ने जीता था। अब आपको इसमें बताना है कि मैन का किसने जीता, ठीक है। इन्होंने लक्ष्य सेन को हरा के, किसने हराया, सौरभ वर्मा ने हराया, यानी कि करेक्ट आंसर होगा जिसका option number C Saurabh Verma. Picture भी आपके सामने लगी है। ओके, देखो ये हो गई जी आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। देखो कुछ स्टूडेंट्स मुझे बोल रहे थे कि आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज करो। देखो यार मेरा बेसिक मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जो क्वेश्चंस लूँ, ठीक है, from exam point of view लूँ, एक्स्ट्रा चीज़ें देखो एक्स्ट्रा चीज़ें लेनी चाहें तो हम 20 टू 25 क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, अराउंड 30 क्वेश्चंस भी करना इट्स नॉट टू डिफिकल्ट, ठीक है। बट हमने वही पढ़ना है from exam point of view, जो क्वेश्चंस एक्चुअल में एग्जाम में आने वाले होते हैं वही क्वेश्चन हमें लेने चाहिए, ठीक है। करंट न्यूज़ देखो यार, ऐसे भी क्वेश्चंस होते हैं, सपोज करो कोई मिनिस्ट्री या कोई भी हमारे जो मिनिस्टर्स हैं उद्घाटन करते हैं, अब ऐसे क्वेश्चंस भी होते हैं कि कितने प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया, ठीक है, वो करंट न्यूज़ होती हैं, वो क्वेश्चंस आपको देखो। अब कोई हमारे देश में प्रधानमंत्री आता है, ठीक है, अब आए दिन हमारे देश में प्रधानमंत्री आ-, आते रहते हैं, ठीक है, कभी अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट आए थे, देन साउथ अरेबिया के आए थे, ठीक है। तो अब वैसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, बट उसमें क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट होता है कि हम उनकी कंट्रीज़ की, की कैपिटल्स हमें पता होनी चाहिए, प्रेसिडेंट के नाम होना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा सा क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करना भी इंपॉर्टेंट होता है, उस चीज़ का मैं पूरा पूरा ध्यान रख रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। एंड अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके लिए स्टैटिक पोर्शन, ठीक है, जो चीज़ मैंने डिस्कस करनी थी, देखो ये आपके लिए आज मैंने 5 क्वेश्चंस लाए। एंड ये देखो ये रैंडमली क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चंस आपको बैंकिंग सेक्शन के हैं, कुछ क्वेश्चंस आपको हिस्ट्री के हैं, कुछ ज्योग्राफी के। देखो ये क्वेश्चंस जो मैंने अभी हाल ही में मैंने एक बुक परचेज की है जिसमें अराउंड आपको 18 years previous SSC CGL and SSC CPO के प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन पेपर्स हैं, ठीक है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चंस मैं आपको डायरेक्टली वहीं से पूछ रहा हूँ, ठीक है। ये 5 क्वेश्चंस मैंने लिए, तो इसी तरह सीरीज हम कंटिन्यू करेंगे and SSC CGL and SSC CPO and जो भी एग्जाम होता है प्रीवियस ईयर एग्जाम जरूर क्वेश्चन जरूर रिपीट होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अब आपको ऑप्शंस नहीं मिलेंगे, थोड़ा सा काम आपको खुद भी करना है because at the end exam आप ही का है, ठीक है। तो अब आपको इनके आंसर सर्च करो या फिर जितने आते हैं बताओ, नहीं आते कल के वीडियो में मैं आंसर्स इनके ज़रूर शेयर करूंगा, बट आप कोशिश करोगे इनके बारे में एटलीस्ट आपके लिए डेली 5-5 क्वेश्चंस होते रहेंगे and previous day important question हैं ज़रूर आने वाले एग्जाम में आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे, ठीक है। अब इन 5 के आंसर्स बताओ मुझे एंड जिसका कमेंट सबसे अच्छा होगा उस कमेंट को मैं पिन भी करूंगा ताकि आप एक्स्ट्रा चीज़ें भी जितनी आप इसके बारे में सर्च करके लिख सकते हो, एट द एंड आपकी खुद की ही हेल्प होने वाली है फ्रॉम दिस क्वेश्चन, ठीक है। So thank you for watching the video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you in my next video. Video पसंद आता तो लाइक जरूर कर दो, लाइक करने के साथ इसे ज़्यादा से लोगों से शेयर करो। अगर आपको लगता है कि आपकी हेल्प हो रही है then surely share it with your friends related to only related to study related groups. Okay, so thank you.